Good morning students. जैसा कि हम पहले पढ़ चुके हैं lesson number two English wonderful waste, इसके कुछ क्वेश्चंस आज हम फिर से करेंगे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, Given in the box are some things that children do after they reach home from school. Choose five things that you do when you reach home from school. Write them in order. ये हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव है। फोर क्वेश्चन हम पहले कर चुके हैं इस लेसन के, और इस क्वेश्चन में बताया गया है कि ये जो नीचे कुछ सेंटेंसेस लिखे हैं, ये वर्ड्स लिखे हैं, इनको आपको ऑर्डर में लिखना है। जैसा पहला है पैक स्कूल बैग, यानी स्कूल बैग को पैक करना। Put away school bag, school bag को हटा देना, फेंक देना। Have lunch, lunch लेना। Read a story book, story book पढ़ना। Chat with mummy about school, mummy से अपने स्कूल के बारे में बातें करना। स्लीप फॉर अ वाइल, थोड़ी देर के लिए सोना। वॉश अप, हाथ मुँह धोना। Do the homework, homework करना। वॉच टीवी, टीवी देखना। गो टू प्ले, खेलने जाना। Change out of school uniform, और स्कूल यूनिफॉर्म चेंज करना। तो बेटा इनमें हमें आंसर ये करना है कि हमें इनको सीक्वेंस में लिखना है, यानी ऑर्डर में लिखना है कि आप स्कूल से जब घर जाते हो तो पहले क्या करते हो। पहले आप सोचिए क्या होगा, पहले आप क्या करोगे स्कूल से जाते ही, फिर उसके बाद क्या करोगे, उसके बाद क्या करोगे। इन वर्ड्स में से ही आपको चूज़ करना है। देखिए आंसर है first I put away school bag, यानी सबसे पहले हम अपने स्कूल बैग को हटा देंगे, यानी कि रख देंगे कहीं पे प्रॉपर प्लेस पे। Then I change out of school uniform, उसके बाद हम स्कूल यूनिफॉर्म चेंज करेंगे। नेक्स्ट I have lunch, उसके बाद हम लंच लेंगे। After that I chat with mummy about school, उसके बाद हम अपनी मम्मी के साथ में स्कूल की कुछ बातें करेंगे। And finally I sleep for a while, और बाद में हम थोड़ी देर के लिए सो जाएंगे। बेटा ये आंसर तो मैंने लिखा है, आप चाहें तो इसमें कुछ चेंजेस कर सकते हैं। अगर आपको उन वर्ड्स में से ऐसा लगता है कि आप पहले आप ये करते हैं या फिर आप ये करते हैं, आप उसके सीक्वेंस चेंज कर सकते हैं, लेकिन फिर भी कुछ हद तक ये वाले आंसर ही सही हैं। और इसमें first, then, next, after that, finally, in words को यूज़ करना आना चाहिए कि पहले क्या हुआ, then यानी उसके बाद, नेक्स्ट मतलब उसके भी बाद, आफ्टर that मतलब उसके भी बाद, एंड फाइनली मतलब लास्ट में।
ये है हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव। अब है question number six, name food that is made in your home, यानी कि उन खाना खाने का नाम लिखना है जो आपके घर में बनता है। कब कब? पहला है फॉर अ फीस्ट या फेस्टिवल, यानी कि कभी कोई त्यौहार है उस समय। दूसरा व्हेन यू आर अनवेल, यानी जब आप बीमार होते हो तब क्या बनता है। And number three is every day, यानी हर दिन क्या बनता है। आप अपने अकॉर्डिंग इसका आंसर लिख सकते हैं। हो सकता है सबके घर में अलग अलग तरह के पकवान बनते होंगे, डिशेस बनती होंगी। जैसे फर्स्ट में लिखा डोसा एंड सांभर, यानी कोई त्यौहार है आपके यहाँ तो आपने डोसा और सांभर बनाया। आप कुछ और भी लिख सकते हैं कि आपके यहाँ फेस्टिवल में जैसे किसी के दाल बाटी बनता है तो वो दाल बाटी लिख सकते हैं, किसी के मिठाई बनती है वो मिठाई लिख सकते हैं, है ना। नंबर टू है व्हेन यू आर अनवेल, यानी जब आप बीमार होते हो तो बीमार होते हो तो क्या खाते हो, तो वो लिखिए। अगर आपको ये लगता है जैसे कई लोग खाते हैं बॉइल्ड राइस एंड वेजिटेबल, यानी उबले हुए चावल और सब्जियां, या फिर आप लिख सकते हो खिचड़ी, है ना, दलिया, जब आप ठीक नहीं होते तो आप ये भी खा सकते हो। और तीसरा है एवरी डे, यानी हर दिन आप क्या खाते हो, रोटी और हरी सब्जी। अगर नहीं भी खाते हो तो बेटा खाना चाहिए, this is good for health. So thank you and do these two question answer in your notebook. Thank you class.